Hi guys, welcome back to my channel. काफ़ी दिनों बाद वीडियोस आ रही है। I know I know बहुत लेट हो गया है, बट ये makeup look बहुत ही सुंदर है एंड बहुत ही ईजी स्टेप से मैंने फॉलो किए हैं। आप वेडिंग सीजन आ रहा है और बहुत सारी शादियाँ भी आ रही है, तो ये makeup look आप ट्राई कर सकते हो। ओके, चैनल पे अगर नए आए हो तो चैनल पे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, प्रेस the bell icon, ताकि मैं जब भी और वीडियोस बनाऊँ सारी नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिले, ताकि आप मेरी सारी वीडियोस देख पाए। Don't waste the time, let get started. चलो तो फेस तो क्लीन कर लिया है एंड विंटर है तो विंटर में स्किन केयर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि स्किन हमारी बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, बहुत ज़्यादा एकदम सूखी सूखी हो जाती है, तो जिससे हमारा makeup स्टे नहीं करेगा, अच्छा फ्लॉलेस बेस नहीं है। तो मैंने यहाँ गुड वाइब का कोकोनट Toner लिया, काफ़ी अच्छा Toner है एंड काफ़ी अच्छा है, आपकी स्किन को एकदम हाइड्रेटेड करेगा और फ्रेगरेंस तो बहुत ही सुंदर है। एंड then मैंने यहाँ बायोटिक का Moisturizer लिया है, ये भी बहुत अच्छा है एंड बजट फ्रेंडली, आपको काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट और अच्छे प्राइस में दे देगा एंड चिपचिपा भी बिल्कुल भी नहीं है, स्किन को एकदम से स्मूथ करेगा। Then मैंने Primer यूज़ किया, क्योंकि makeup करने से पहले primer is most important, just god हमारा बेस फ्लॉलेस लगे और एकदम स्मूथ लगे। एंड मैंने यहाँ इनसाइट का ये Highlighter यूज़ किया, ये थोड़ा सा ना क्रीमी बेस पे, तो आप इसे स्ट्रॉ Highlighter की तरह तरह भी यूज़ कर सकते हो। And look at the pigmentation, बहुत ही अच्छा पिगमेंट है। मैं सारा प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप जाके वहाँ से बाय कर सकते हो। और इस टाइम ना सेल भी चल रहा है नायका एंड पर्पल पे, तो आप फटाफट से बाय कीजिए, आपको डिस्काउंट में मिलेगा। तो इस तरह से मैंने स्टॉक क्रीम अप्लाई कर लिया अपने हाईलाइट पर। एंड then मैंने यहाँ लैक्मे का Foundation लिया, ये आपको मीडियम टू फुल कवरेज देगा, काफ़ी अच्छा Foundation है। एंड विंटर है तो थोड़ा सा क्रीमी Foundation पे मैं जाती हूँ, क्योंकि अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। बहुत ज़्यादा आप ड्राई Foundation लेंगे तो वो स्किन को और ज़्यादा ड्राई करेगा, क्योंकि विंटर में ऑलमोस्ट स्किन ड्राई ड्राई ही रहती है, ऑयली वाली होती है तो भी हल्की फुल्की ड्राई लगती है। तो शेड है मेरा वन वार्म न्यूड एंड मैंने इसे पहले हाथों से अच्छे से ब्लेंड कर लिया है एंड then मैं ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, ताकि मेरा Foundation अच्छे से पूरे फेस पे इवन सब जगह लग जाए। और लुक एट the coverage, बहुत अच्छी कवरेज है एंड बहुत अच्छा फिनिश भी देता है, मैट है और इसमें ना Primer भी है, तो अगर आप स्किप कर सकते हो तो कर सकते हो। तो आज मैं ना Concealer अप्लाई करी, तो मैंने एक हैक देखा था और सोचा कि चलो ट्राई करते हैं, देखते हैं कैसा है। तो इसमें ना आपको चश्मा टाइप का ड्रॉ करना है और थोड़ा सा इसमें ना आपकी आंखें लिफ्टेड लगती है, तो मैंने why not हम ट्राई करें एंड देखें कैसा रिजल्ट मिलता है। तो मैंने यहाँ चश्मे की तरह अप्लाई कर लिया और देखना कितना कार्टूनी लगेगा, मुझे थोड़ी सी हंसी भी आ रही थी फिर से अप्लाई करने में। एंड मैंने ये ब्लेंड कर लिया, इसे ब्लेंड कर लगाते लगाते ना थोड़ा सा ड्राई हो गया, तो आप फटाफट कीजिएगा एंड फटाफट से इसे ब्लेंड कर लीजिएगा, बट रिज़ल्ट मैंने देख के बहुत शॉक्ड हुई। और ये है डेफिनेटली ट्राई करता है, एकदम मेरी आंखें एकदम अपलिफ्ट टाइप की हो गई। तो मैंने थोड़ा सा माउथ के राउंड में Concealer लगाया है एंड वाओ अच्छा है क्या, आप डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा। Then मैंने यहाँ इनसाइड का कॉन्टोर पैलेट लिया है, Concealer पैलेट, इसमें आपको कलर करेक्टर, Concealer, कॉन्टोर सब मिल जाएगा। वन फिफ्टी या टू हंड्रेड के हैं, तो एक ही पैलेट में आपको सब मिल जाएगा। तो आप अगर बिगनर से या टीनेजर लेना चाहते हैं तो गो फॉर it, काफ़ी अच्छा है, पिगमेंटेशन अच्छी है, क्रीमी एकदम है, अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। Then मैंने अपना पूरा कॉन्टोर अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, नोज़ के राउंड, चीक पे राउंड, क्योंकि मुझे थोड़ा सा ना फेस को एकदम शेप में अच्छा लगता है, क्योंकि वेडिंग है तो ऑलमोस्ट इतना makeup तो कर ही सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ क्रीम ब्लश अप्लाई किया, क्योंकि विंटर में ना ब्लश ब्लश बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, तो इससे ना आपको थोड़ा सा ब्लश देर तक टिकेगा एंड थोड़ा सा बहुत ही पिगमेंट और थोड़ा शाइनी शाइनी लगता है। तो अगर आप ब्लश लवर हैं और आपको काफ़ी अच्छा ब्लश पसंद है तो गो फॉर it. पहले आप कोई भी क्रीम या टिंट यूज़ कर लीजिए एंड उसे अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए एंड then उसके पास उसके ऊपर पाउडर ब्लश लगा ना तो वो काफ़ी देर तक भी टिकता है और जल्दी हटता भी नहीं, क्योंकि पाउडर ब्लश थोड़ा जल्दी हट जाता है। एंड then मैंने यहाँ लैक्मे का लूज़ पाउडर से अपने अंडर आई एंड अपने चीक को अच्छे से, Concealer को सबको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, बेक कर लिया है और फोरहेड पर से अच्छे से बेक कर लिया, सेट कर लिया है। Then मैं इसे अच्छे से फिर ब्रश से ही रिमूव कर लूँगी, जस्ट टेन टू ट्वेंटी सेकेंड तक रखूँगी। Then सारा अपना क्या बोलते हैं कॉम्पैक्ट अच्छे से रिमूव कर दूँगी फटाफट से। और आपको ना फ्लफ़ी ब्रश लेना है, वरना कोई भी ऐसा हार्श ब्रश नहीं लेना है, वरना आपको फिर वो Foundation भी आपको थोड़ा थोड़ा निकाल देगा। तो अच्छे से हल्के हाथों से आपको पूरा अपना पाउडर ब्लेंड करते जाना है और डस्ट आउट करते जाना है। ओके, then मैंने कॉन्टो ब्लश अप्लाई किया है, तो मार्स का पैलेट है, मैंने सब डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूँगी, don't worry, आपको कुछ भी बाय करना हो तो आप जाके बाय कर सकते हो। ओके, किसके किसके यहाँ वेडिंग चल रही है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, कौन कौन इस बार वेडिंग में जाने वाला है। Then contour को भी मैंने सारे क्रीम प्रोडक्ट को ना आपको पाउडर प्रोडक्ट से फिल लॉक करना है ताकि आपका वो कहीं भी जाए ना। Then मैंने स्विस ब्यूटी का आईब्रो पैलेट लिया है, काफ़ी अच्छे शेड है और काफ़ी अच्छा भी है। आप उससे ना अपने क्या बोलते हैं स्मोकी आई भी क्रिएट कर सकते हो, चार पांच शेड है उस पर, तो अच्छे अच्छे से अपनी आईब्रोज को फिल कर लिया है। Then मैंने यहाँ लाइट पीच कलर का पिंक टोन में ही है, उसे अपनी क्रीज पे अप्लाई किया है, ट्रांजिशन शेड पे अप्लाई किया है हल्के हाथों से एंड फ्लफी ब्रश से। एंड बहुत ही सुंदर आई makeup है, बहुत इजी है, आप देखते जाइए। एंड then मैंने डार्क कलर का लिया है, उसे मैंने अपने क्रीज पे अप्लाई किया है, ब्लेंड किया है। धीरे धीरे से अपना आई शेडो ब्लेंड कीजिएगा, इससे आपको पॉपअप होकर कलर आएंगे। लुक एट the pigmentation. ये आई शेडो पैलेट बहुत अच्छा है, टू फिफ्टी या थ्री हंड्रेड में मुझे मिला था और सेवेंटी टू कलर है। Then मैंने यहाँ Concealer लिया है और उसे अपने लिड पे अप्लाई कर लूँगी एक फ्लैट ब्रश से।
बहुत कम कम Concealer लेना है, अगर आप एक बार की बहुत ज़्यादा ले लोगे तो आपकी आँखें क्रीज करने लग जाएगी। एंड then मैंने यहाँ एक ग्लिटर या सिमर शेड लिया है, थोड़ा सा पर्पल एंड पिंक में है। एंड इसे अपने लिड पे अप्लाई करूँगी फ्लैट ब्रश से, टैप टैप करके आपको अप्लाई करना है, कोई भी जल्दबाजी नहीं करनी है, धीरे धीरे करना है ताकि वो अच्छे से सेट हो जाए। देन मैंने यहाँ विंग लाइनर, थोड़ा सा लाइनर मैंने बड़ा ड्रॉ किया क्योंकि लैसेस लगाने के बाद ना लाइनर उतना विजिबल नहीं हो पाता है। तो अगर आप अपनी लाइनर भी दिखा सकना चाहते हो तो आपको थोड़ा सा बड़ा लगाना है, देन आप लैसेस को अप्लाई कीजिएगा। And look at the liner, मैंने लैसेस को अप्लाई कर, लैसेस का लगाने के बाद ना आइस एकदम अलग ही लुक देता है। तो वेडिंग पे लैसेस ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, ज़रूर। एंड then मैंने मस्कारा लगा लिया है ताकि मेरी जो रियल लैसेस है और मेरे फेक है दोनों मर्ज हो जाए, ताकि वो अलग अलग ना लगे। तो अच्छे से मस्कारा अप्लाई किया। देन मैंने लोअर में dark brown pink and peach colour को ही अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। एंड देन काजल, मेरी आँख थोड़ी सेंसिटिव है तो काजल लगाती हूँ, मुझे आँख पे पानी पानी आने लगता है। एंड देन Highlighter, ये मेरा फेवरेट पार्ट है एकदम। Highlighter से आपके पूरे makeup ना चार चांद लग जाते हैं। देन अपने हाईलाइट पॉइंट पे, नोज़ पे, चीक पे, फॉर जिसका फॉरहेड बड़ा है ना उसको दोनों आईब्रोज़ के बीच में Highlighter लगाना चाहिए, और जिसका फॉरहेड छोटा है ना उसे आईब्रोज़ के दोनों ऊपर। मेरा फॉरहेड थोड़ा सा बड़ा है। देन मैंने स्विस ब्यूटी की ये लिपस्टिक लगाई है। मैं आपको एक हैक भी बताऊँगी, देखते जाइएगा, वीडियो स्किप मत कीजिएगा वरना आप वो हैक मिस कर जाओगे। काफ़ी अच्छा है कि अगर आपके पास कोई भी डार्क लिपस्टिक है या आप अपनी लिपस्टिक को थोड़ा लाइट करना चाहते हो ना तो ये हैक जरूर यूज़ करिएगा। वैसे ये लिपस्टिक बहुत अच्छी है। और फिर मैंने ना Concealer हल्का सा बीच में लगा के उसे फिंगर से ब्लेंड कर लिया है। एंड उसके बाद आप लिपस्टिक का कलर देखें, बहुत ही अच्छा लिपस्टिक का कलर आया है। वाह, लुक एट दैट। और थोड़े से आपकी लिप्स भी प्लम प्लम लगते हैं, मुझे तो बहुत अच्छा था। And here is final look, ये रहा मेरा फाइनल लुक। तो makeup कैसा लग रहा है मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और काफ़ी सुंदर makeup हुआ है, आपने देखा है कितनी ईजी तरीके से और बहुत ही कम प्राइस के प्रोडक्ट में आप बहुत अच्छा makeup कर सकते हो। ज़रूरी नहीं आपको बहुत हाई हाई एकदम मैक का या ऐसा ही कोई भी प्रोडक्ट चाहिए तभी आप makeup अच्छा कर सकते हो। ओके, तो वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय बाय, टिल देन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सारे प्रोडक्ट के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हो एंड बाय कर सकते हो। Bye bye, love you, take care.